हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 18 जुलाई। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 18 जुलाई 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, जिससे आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। चलिए कल का क्विकली रिवीजन कर लेते हैं हम लोग। 18 जुलाई को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस मनाया जाता है और आज है 18 जुलाई, तो आज ही मनाया जाएगा। इसरो ने अभी हाल ही में एसएसएलवी रॉकेट को प्राइवेट सेक्टर को सौंपने की घोषणा की है। एसएसएलवी मतलब small satellite launch vehicle. Anil Kumble के बाद भारत के दूसरे सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं रविचंद्रन अश्विन। सर्वश्रेष्ठ एशियाई अंडर 20 पुरुष एथलीट पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं सेल्वा प्रभु। और यूरोपीय संघ के पहले खुले तौर पर समलैंगिक राष्ट्रपति एडगर्स रिंकेविक्स बन गए हैं, जो कि लातविया के बने हैं नए प्रेसिडेंट। कार ट्रेड टेक ने अभी हाल ही में ओएलएक्स इंडिया के ऑटो व्यापार का अधिग्रहण कर लिया है 537 करोड़ में। और विदेशी धरती पर टेस्ट डेब्यू में शतक बनाने वाले पहले भारतीय सलामी बल्लेबाज बन गए हैं यशस्वी जायसवाल। एसबीआई कार्ड के नए सीईओ अभिजीत चक्रवर्ती होंगे। और आईटीसी बोर्ड ने 5 साल के लिए एक बार फिर से अपना चेयरमैन और एमडी नियुक्त किया है संजीव पुरी को। गोल्डन गैलेशियन नाम से विश्व प्रसिद्ध फुटबॉलर लुइस सुआरेज, इनका निधन हो गया है। ये स्पेन के खिलाड़ी थे और स्पेन के पहले ये बैलन डी'ओर खिताब जीतने वाले खिलाड़ी हैं, इकलौते भी हैं। तो ये टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है रिवीजन, वो भी एक मिनट में। अब बात करेंगे आज की Current Affairs की, लेकिन उससे पहले श्रावण माह का ये स्पेशल ऑफर चल रहा है, इसका लाभ जरूर उठाइए। कल बहुत सारे लोगों ने इसका लाभ उठाया। 50% डिस्काउंट ऑफर है, सावन 50 कूपन कोड यूज कीजिए, सिर्फ 2 दिनों के लिए मान्य था, तो आज इसका लास्ट दिन है, ठीक है। तो अगर आपने कोई ई बुक नहीं ली है, अगर आप कोई वीडियो कोर्स परचेज करना चाहते थे हमारा, उसको लेना चाहते हैं, तो आप जा करके इसे परचेज कर सकते हैं। बहुत ही सुनहरा अवसर है। कल बहुत सारे लोगों ने gs सफलता बैच में एडमिशन लिया, आप इस बैच को ले सकते हो क्योंकि वैसे ये ट्रिपल नाइन का होता है, लेकिन आज इस ऑफर के तहत ये 499 में है। तो इस ऑफर का फायदा उठाइए और इस बैच को तो ज्वाइन ही कीजिए। साथ ही साथ अगर कोई ई बुक वगैरह नहीं लिए हो और चेक करना चाहते हो कि ई बुक हमारी कैसी होती है, किस प्रकार की होती है, तो आप यही मौका है, बहुत ही अच्छे मतलब से कम से कम दाम में टेस्ट कर सकते हो एक प्रकार से, ठीक है। बाकी व्हाट्सएप का नंबर और mjt ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मैं कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके पिन कर दूंगा। चलिए तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जुलाई 2023 में विंबलडन ओपन के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? विंबलडन ओपन ये संपन्न हो चुका है, साल का तीसरा ग्रैंड स्लैम होता है और ये कंप्लीट हो चुका है इस बार का। तो विंबलडन ओपन के मेन सिंगल का यानी पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है दोस्तों किसने? कार्लोस अल्कराज ने। कार्लोस अल्कराज ने नोवाक जोकोविच का विजयी रथ रोक दिया है। कार्लोस अल्कराज ने फाइनल में नोवाक जोकोविच को हरा दिया है। ये हैं कार्लोस अल्कराज और इन्होंने जीत लिया है ये खिताब। कहाँ के रहने वाले हैं? स्पेन के रहने वाले हैं और इन्होंने सर्बिया के नोवाक जोकोविच को हरा दिया है।
कार्लोस अल्कराज का ये दूसरा ग्रैंड स्लैम है इनके कैरियर का, ठीक है। नोवाक जोकोविच तो अभी सबसे टॉप पर चल रहे हैं, तेईस ग्रैंड स्लैम के साथ ये दुनिया के सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम जीतने वाले खिलाड़ी हैं नोवाक जोकोविच। और वहीं कार्लोस अल्कराज अभी दूसरा जीते हुए हैं। पिछली साल ये अभी यूएस ओपन जीते थे, कैस्पर रूड है नॉर्वे के, उनको हरा करके, ठीक है। अब देखो विंबलडन ओपन के बारे में हम लोग बात करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया ये साल का तीसरा ग्रैंड स्लैम होता है। ग्रैंड स्लैम चार टाइप से होते हैं कुल, मतलब चार बार खेले जाते हैं साल भर में और बिल्कुल सीरियल वाइज खेले जाते हैं। सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर होता है दोस्तों फ्रेंच ओपन, और उसके बाद होता है विंबलडन ओपन, और फिर चौथे नंबर पर होता है यूएस ओपन। तो यूएस ओपन अभी नहीं हुआ है, अभी विंबलडन ओपन तक ही है हम लोग। विंबलडन ओपन हो चुका है इस साल का, यूएस ओपन अब इसके बाद होगा, है ना। तो विंबलडन ओपन के बारे में जानो। देखो ये होता भले साल में तीसरे नंबर पर है, लेकिन इसकी शुरुआत सबसे पहले हुई थी 1877 में इसकी शुरुआत हुई थी और ये सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम होता है। वैसे मैंने आपको अभी एक खेल खिलाड़ी की वीडियो दी थी, खेल खिलाड़ी की वीडियो, उसमें मैंने ये सारी चीजें आपको बताई हुई हैं। साथ ही साथ मैंने ट्रिक से आपको याद भी करवाया हुआ था कि कौन कौन सा खेल कब कब ये कौन कौन सा शुरू हुआ था ग्रैंड स्लैम, ठीक है। और यहाँ पर भी एक लाइन में मैं बोल ही दे रहा हूँ, 1877 में ये शुरू हुआ था, फिर 1881 में जाकर के यानी चार साल इसके बाद जाकर के यूएस ओपन शुरू हुआ। फिर उन्नीस सॉरी अठारह सौ इक्यानवे में यानी दस सालों के बाद जाकर के फ्रेंच ओपन शुरू हुआ, फ्रेंच ओपन शुरू हुआ। और फिर 1905 में सबसे आखिरी और सबसे लेटेस्ट ग्रैंड स्लैम शुरू हुआ ऑस्ट्रेलियन ओपन, जबकि ऑस्ट्रेलियन ओपन सबसे पहले आयोजित कराया जाता है प्रत्येक वर्ष। क्लियर। तो विंबलडन ओपन ये खेला कहाँ जाता है? ये लंदन में होता है, लंदन में, इंग्लैंड में खेला जाता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन ऑस्ट्रेलिया में, यूएस ओपन यूएस में, फ्रेंच ओपन फ्रांस में। क्लियर। इसके अलावा कोर्ट कौन सा होता है? कोर्ट का टाइप बहुत पूछा जाता है, तो ये हरी घास के मैदान पर यानी ग्रीन ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। आपसे पूछा जाएगा ग्रीन ग्रास कोर्ट के मैदान पर कौन सा ग्रैंड स्लैम खेला जाता है, तो आप बताएंगे विंबलडन ओपन। अच्छा, क्ले कोर्ट पर यानी मिट्टी के मैदान पर कौन सा खेला जाता है, तो आप बताएंगे फ्रेंच ओपन। और हार्ड कोर्ट यानी रबर कोर्ट के मैदान पर कौन सा खेला जाता है ग्रैंड स्लैम, तो आप बताएंगे ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन। ये दोनों ही हार्ड कोर्ट या रबर के कोर्ट या प्लास्टिक के मैदान पर खेला जाता है। क्लियर। चलिए, सर्वाधिक पुरुष एकल विजेता कौन रहे हैं विंबलडन ओपन के? तो रोजर फेडरर रहे हैं। रोजर फेडरर संन्यास ले चुके हैं, स्विट्जरलैंड के खिलाड़ी थे। आठ बार ये विंबलडन ओपन जीत चुके हैं, सबसे ज्यादा विंबलडन के विजेता हैं। प्रत्येक वर्ष तीसरे ग्रैंड स्लैम के रूप में खेला जाता है। क्लियर रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अभी महिला एकल वाला हम लोग आगे बात करेंगे। गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2023 किसने जीता? इसको जीत लिया है दोस्तों अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड ने। अभी हाल ही में ये पुरस्कार दिया गया है। यहाँ पर देखिए आर्टिकल है, golden peacock environment management award 2023 to Adani transmission limited.
ये मिला है एनवायरमेंट मैनेजमेंट के लिए इनको, ठीक है, गोल्डन पीकॉक अवार्ड। अच्छा, किस कैटेगरी में इनको मिला है? तो इनको पावर ट्रांसमिशन सेक्टर में मिला है, यानी कि इस कैटेगरी में मिला है। किसके द्वारा दिया गया है? इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा इनको दिया गया है, जो सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री वातावरण या जीरो वेस्ट या वाटर पॉजिटिव संचालन, इन सब के कार्यों को बढ़ावा देने के लिए इनको दिया गया है। अच्छा, एक और अवार्ड मिला है साथ ही साथ में, वो मिला है सेल को। सेल एक कंपनी है, आप जानते हो, महारत्न कंपनी है, steel authority of India limited. तो इसे स्टील की कैटेगरी में 2021 के लिए लगातार तीसरी बार ये अवार्ड मिला है, golden peacock environment management award. ध्यान रखना, ये भी यही पुरस्कार है, गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार, यानी कि एनवायरमेंट मैनेजमेंट अवार्ड, और यहाँ भी ये भी है, लेकिन ये स्टील की कैटेगरी में है और ये है पावर ट्रांसमिशन की कैटेगरी में, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, मनोज आहूजा ने एग्री इंफ्रा फंड के तहत बैंकों के लिए कौन सा अभियान शुरू किया? तो अभी हाल ही में मनोज आहूजा जी ने लॉन्च किया है भारत अभियान। ये भारत नाम से कैंपेन जो है ना, ये बैंकों से दोस्तों एग्री इंफ्रा फंड इकट्ठा करने के लिए शुरू किया गया है। एक प्रकार से फंड रेज करने के लिए ये प्रोग्राम, ये अभियान शुरू किया गया है। भारत का मतलब क्या होता है? भारत का मतलब होता है banks heralding accelerated rural and agriculture transformation. ये है भारत। यहाँ पर भी मैंने चीजें लिख रखी हैं। अच्छा, ये मनोज आहूजा हैं कौन? मनोज आहूजा दोस्तों ये कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के कृषि सचिव हैं, यानी कि ये, ये हैं सेक्रेटरी, ठीक है। तो इन्होंने भारत नाम से एक नया अभियान शुरू किया है जिससे एग्री इंफ्रा फंड के तहत बैंकों के लिए काम आ सके। तो ये फंड इकट्ठा करेगा। यहाँ पर फुल फॉर्म इसका लिखा गया है भारत का। तो बहत्तर सौ करोड़ रुपए जुटाने का लक्ष्य रखा गया है। एक महीनों तक के लिए ये चलाया जाएगा, 15 जुलाई से 15 अगस्त तक ये चलेगा, एक महीने का कैंपेन होगा। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास नोमाडिक एलिफेंट 2023 शुरू हुआ? तो दोस्तों भारत और मंगोलिया के बीच में ये अभ्यास शुरू हुआ है, ठीक है, नोमाडिक एलिफेंट। अब देखो यहाँ पर ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है between Indian and Mongolian army. तो ये इंडिया और मंगोलिया की आर्मी के बीच में हुआ है। कहाँ पर? उलान बतार में। उलान बतार मंगोलिया में पड़ता है, मंगोलिया की राजधानी है। तो वहां पर 17 जुलाई से 31 जुलाई तक ये चल रहा है। इस बार का ये 15वां संस्करण है, ध्यान रखना। भारत और मंगोलिया इसे काफी समय से करते आ रहे हैं, तो 15वां ये संस्करण है। पिछला वाला जो हुआ था वो अक्टूबर 2019 में हुआ था, वो भारत के बकलोह में हुआ था, ठीक है। और अभी इस बार वाला कहाँ हो रहा है? मंगोलिया के उलान बटार में हो रहा है। क्लियर है रहेगा। चलो, मंगोलिया और भारत के बीच में एक और अभ्यास हुआ था, exercise Khan quest. Exercise Khan quest ये भी पूछा जाता है, याद रखना। एक्सरसाइज खान क्वेस्ट ये भी भारत और मंगोलिया के बीच में होता है। अच्छा, अभी आपको याद होगा तो मंगोलिया आया था, मंगोलिया आया था जब मंगोलिया स्पेस एक्स से करार किया था सैटेलाइट इंटरनेट के लिए, ठीक है। मंगोलिया वैसे आपको बता दें रसिया और चाइना के बीच में पड़ता है एक देश, यहीं पर है गोबी डिजर्ट। गोबी डिजर्ट याद रखना एशिया का सबसे बड़ा डिजर्ट है, यानी मरुस्थल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
चर्चे में रही पुस्तक India rising memoir of a scientist, इसके लेखक कौन है? इसको लिखा है दोस्तों आर चिदम्बरम ने और सुरेश गंगोत्रा ने। उपरोक्त दोनों ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। सुरेश गंगोत्रा बेसिकली एक राइटर हैं और इनकी मदद ली है आर चिदम्बरम ने ये पुस्तक लिखने में। ये पुस्तक बेसिकली आर चिदम्बरम के ही ऊपर लिखी गई है। ये साइंटिस्ट हैं, बहुत ही फेमस, बहुत ही महान साइंटिस्ट हैं समझ लो इंडिया के। India rising memoir of a scientist, ठीक है, आर चिदम्बरम की ये पुस्तक है विद सुरेश गंगोत्रा, मतलब कि लेखक का सहारा लिए हैं। अब देखो इंपॉर्टेंट क्या है, ये जो आर चिदम्बरम जी हैं ना, इन्होंने ही दोस्तों 1974 में, वैसे तो ये पद्म विभूषण से भी प्राप्त करता है, 1974 में जो पहला परमाणु टेस्टिंग हुआ था उसमें इन्होंने काफ़ी हेल्प करी थी डिज़ाइन करने में, ठीक है ना, तो उस परमाणु बम को, और वो पूरा डिज़ाइन वगैरह किए, चलो ठीक है, स्माइलिंग बुद्धा प्रोजेक्ट के तहत स्माइलिंग बुद्धा जो रखा गया था इसका कोड नेम वो था। फिर आगे चल करके उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत ने दूसरा पोखरण परीक्षण किया था, ठीक है, हालांकि इस बार छिप छिपा करके किया था और ये शक्तिशाली परमाणु परीक्षण था और इसको भी ये डिजाइन करने में अहम भूमिका निभाए थे। डीआरडीओ की मदद से ये पोखरण परीक्षण लॉन्च किया गया था। तो कहते नहीं है अनसंग हीरोज, उस टाइप के हैं ये। भारत सरकार के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार भी रहे, ठीक है, और कैबिनेट की वैज्ञानिक सलाहकार समिति में भी ये अध्यक्ष के रूप में भी काम किए 2001 से 2018 तक। बहुत ही फेमस साइंटिस्ट हैं डॉक्टर आर चिदम्बरम, पद्म विभूषण से ये सम्मानित हैं। ओके, बाकी चीजें मैंने बता दी हैं। अब आगे, बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस, इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन दोस्तों सेशल्स में किया गया। कहाँ पर? सेशल्स में। सेशल्स एक देश है, अभी मैं दिखाता हूँ वर्ल्ड मैप में कहाँ पर है ये, बहुत ही छोटा देश है। तो यहाँ पर ऑपरेशन साउदर्न रेडीनेस या कहें सदर्न रेडीनेस आयोजित किया गया। ये एक मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, मतलब इसमें कई सारे देश जो है हिस्सा ले रहे हैं। इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये है कि इसमें भारत की तरफ से कौन सा नौसैनिक जहाज गया है? तो भारत की तरफ से गया है आईएनएस सुनैना। इसके अलावा सेशल्स में आयोजित हो रहा है, 10 जुलाई से 23 जुलाई तक ये चल रहा है, ठीक है। अब इसमें बहुत सारे देश शामिल हैं, जैसे कि आप कहो इटली है, अमेरिका है, ब्रिटेन है, सेशल्स है, इंडियन नेवी है, ये सभी लोग इसमें से हिस्सा ले रहे हैं। क्लियर? आगे, इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 के सातवें संस्करण का कौन सा आयोजन किया जाएगा? तो इंडिया मोबाइल कांग्रेस, इसका डेट वगैरह सब अनाउंस हो चुका है। सातवां संस्करण दोस्तों अक्टूबर में आयोजित किया जाना है, नई दिल्ली में ये आयोजित किया जाएगा। नई दिल्ली में ही होता है वैसे, तो नई दिल्ली के प्रगति मैदान में ये आयोजित किया जाएगा। यहाँ पर देखिए अनाउंसमेंट किया गया है, ये इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 डेट अनाउंस्ड हो चुका है। कब आयोजित होगा? 27 से ये 29 अक्टूबर 2023 तक आयोजित होगा।
ये दूरसंचार विभाग और cellular operators association of India इसके द्वारा आयोजित किया जाएगा और थीम रखी गई है ग्लोबल डिजिटल इनोवेशन। पिछली बार जब आयोजित किया गया था ना तो थीम बहुत सारे एग्जाम ने पूछा था, इस बार भी थीम पूछी जाएगी, थीम रेड डाल लो। अभी देखो आयोजित तो नहीं किया गया है, अभी अनाउंस किया गया है, तो ये न्यूज चर्चे में आया है तो हो सकता है पूछ लिया जाए, लेकिन अक्टूबर के बाद ना तो बहुत सारे एग्जाम इसको लेने वाले हैं, क्योंकि अगर आपको याद हो पिछली बार जब इंडिया मोबाइल कांग्रेस लॉन्च हुआ था तभी तो फाइव जी लॉन्च हुआ था उसी में, ठीक है। तो इस बार देखो क्या आगे लॉन्च होता है। वैसे तो इस बार एस्पायर, एस्पायर नाम का एक स्टार्टअप प्रोग्राम लॉन्च करने की बातचीत चल रही है और भी बहुत सारी चीज़ें लॉन्च हो जाएंगी इस टाइम पर, तो आते आते धीरे धीरे पता चलेगा। फिलहाल पहली बार आईएमसी का आयोजन कब किया गया था इंडिया मोबाइल कांग्रेस का? 2017 में। इस बार सातवां संस्करण है। आगे, हाल ही में आसियान के टीएसी पर हस्ताक्षर करने वाला इक्यावनवां देश कौन बना? तो आसियान के टीएसी पर हस्ताक्षर करने वाला इक्यावनवां देश बन गया है दोस्तों सऊदी अरेबिया। यहाँ पर देखिए सऊदी अरेबिया ने अभी हाल ही में दोस्तों ये शामिल हुआ है, ये इक्यावनवां कंट्री बना है, इक्यावनवां देश बना है आसियान के एमआईटी ट्रीटी में ये साइन करने वाला। इससे पहले कौन बना था? यूक्रेन बना था। इससे पहले वाला देश भी याद रखिएगा, इससे पहले वाला पूछा जाएगा आपसे। फिलहाल अभी इंडोनेशिया के जकार्ता में, इंडोनेशिया वैसे इस बार अध्यक्षता कर रहा है, तो इंडोनेशिया के जकार्ता में छप्पनवीं आसियान विदेश मंत्रियों की बैठक हुई और उसमें टीएसी पर हस्ताक्षर किया है सऊदी अरब ने। मैत्री और सहयोग की संधि होती है ये, और इसमें सऊदी अरब शामिल होने वाला इक्यावनवां देश बन गया है। इससे पहले 2022 में यूक्रेन शामिल हुआ था, ये भी इंपॉर्टेंट है याद रखना। और सबसे पहले अगर पूछा जाए तो पापुआ न्यू गिनी जो है उन्नीस सौ नवासी में टीएसी के रूप में शामिल हुआ था। आसियान देशों के बारे में मैं वैसे बहुत बार बता चुका हूं। Association of South East Asian Nation, ये 10 देशों का एक समूह है जो साउथ ईस्ट एशियन देश है ना, उनके 10 देश हैं ये, इसमें भारत नहीं शामिल है और इस बार अध्यक्षता इंडोनेशिया कर रहा है, तो याद रखना। और एपी सेंटर ऑफ ग्रोथ इसकी थीम रखी गई है। बयालीसवां इस बार का संस्करण आयोजित हुआ था, ये याद रखना। अभी कुछ दिन पहले इसके बारे में चर्चा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, विंबलडन ओपन 2023 ग्रैंड स्लैम के महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो विमेन सिंगल जीत लिया है दोस्तों मार्केटा वोंद्रोसोवा ने। इस बार बिल्कुल नया नाम आपको देखने को मिलेगा, इससे पहले शायद ही आप सुने हो। मार्केटा वोंद्रोसोवा, इन्होंने जीत लिया है विमेन सिंगल का खिताब। ये हैं मार्गरेटा और इन्होंने जीत लिया है, ये चेक गणराज्य की हैं। इन्होंने किसको हरा करके जीता है? इन्होंने हराया है वंश जैब्योर को। वंश जैब्योर जो हैं ये हैं ट्यूनेशिया की। कहाँ की? ट्यूनेशिया की, वंश जैब्योर। और मार्केटा वेंड्रोसोवा जो हैं ये चेक गणराज्य की हैं। तो फिलहाल इनका पहला ग्रैंड स्लैम था, ठीक है, इसलिए आप पहली बार इनका नाम सुन रहे हो। विंबलडन ओपन इन्होंने जीत लिया है महिला एकल का खिताब, और पुरुष एकल मैंने आपको बताया कार्लोस अल्कराज। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य में हरेली त्योहार मनाया गया? तो देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरेली त्योहार अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ में मनाया गया। अब ये हरेली त्योहार कहीं कहीं पर हरेला उत्सव के नाम से जाना जाता है, कहीं कहीं पर हरेली, जैसे कि उत्तराखंड वगैरह का अगर आप लोगे सेक्टर, तो उत्तराखंड वगैरह में इसी टाइम पर हरेला पर्व मनाया जाता है। उसको कल हम लोग कवर कर लेंगे, क्योंकि हरेला भी आपको याद रखना जरूरी है। हरेली आज जान लो, ये सब फसल के जब फसल जो है थोड़ा सा मतलब जब बोया जाता है और हरा भरा हो जाता है, उसी के याद में ये लोग हरेली नाम से मनाते हैं। ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में ये सेलिब्रेट किया जाता है बहुत ही धूमधाम से, और अक्सर ये जुलाई के महीनों में देखने को मिलता है, क्योंकि उस टाइम पर पानी बरस गया होता है, खेतों में फसल हरी भरी हो जाती है, और इसी वजह से इसका नाम हरेली रखा गया है और हरेली नाम से ये मनाया जाता है। ऐसे ही उत्तराखंड में हरेला पर्व मनाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। फिलहाल छत्तीसगढ़ आया है तो छत्तीसगढ़ के बारे में जानेंगे। छत्तीसगढ़ आप देखोगे इंडिया के मैप में यहाँ पर रहा, ठीक है, इसको थोड़ा सा सीधा कर दीजिएगा। छत्तीसगढ़ नया रायपुर इसकी राजधानी है, इसके सीएम है Bhupesh Baghel ji, Indian National Congress party से। विश्वभूषण हरिचंदन जी यहाँ के गवर्नर है करंट टाइम पर। झीलों की अगर बात करें तो बूढ़ापारा झील, तालीबंद तालाब, बूढ़ा तालाब, महाराजा बांध तालाब, गंगा मुंडा झील, दलपत सागर झील, ये प्रमुख झीलें हैं। नेशनल पार्क में अचानकमार वन्यजीव अभ्यारण्य, इंद्रावती नेशनल पार्क, ये याद रखिएगा। इंद्रावती नेशनल पार्क और गुरु घासीदास नेशनल पार्क, ये तो लेटेस्ट बना है, इसको भी आप याद रखेंगे। अच्छा, छत्तीसगढ़ जो है ये मध्य प्रदेश से अलग हुआ था दोस्तों छब्बीसवें राज्य के रूप में। भारत का छब्बीसवां राज्य बना था, मध्य प्रदेश ये अलग हुआ था। कब अलग हुआ था? एक नवंबर सन 2000 को ये अलग हुआ था। वन भैंसा यहाँ का राजकीय पशु है, पहाड़ी मैना राजकीय पक्षी है। ओके, तो सावन महीने का ये ऑफर है जो आज लास्ट दिन है, इसको मैं फिर से रिमाइंड करा दे रहा हूँ। अगर आप कोई सा भी वीडियो कोर्स लेना चाहते हो, चाहे इंडिविजुअल पॉलिटी का, इंडिविजुअल हिस्ट्री का, इंडिविजुअल इकोनॉमी का, या फिर कॉम्बो आप gs सफलता बैच लेना चाहते हो, या UPP बैच ज्वाइन करना चाहते हो, SSC जीडी में ज्वाइन करना चाहते हो, तो इन सब के लिए आप जो है कूपन कोड यूज करिए सावन फिफ्टी। सिर्फ दो दिनों के लिए मान्य था, आज लास्ट दिन है, तो इसका आप फायदा जरूर उठाइए। mjt ऐप पर जाइए या फिर डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का नंबर दिया गया है, आप व्हाट्सएप पर भी संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करेंगे। वैसे हाँ, हमारी ई बुक वगैरह भी आती हैं, ई बुक वगैरह भी कल बहुत सारे लोगों ने लिया, तो आपको भी अगर लेना है कोई सी ई बुक तो बहुत ही बेहतरीन मौका है, आधे दाम पर है आज के लिए। चलिए तो अब रिवीजन सेक्शन पर आते हैं। मई का हम लोग रिवीजन कर रहे थे, तिरसठवां दिन था। उत्तर प्रदेश के किस प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया गया है? तो उत्तर प्रदेश में देखिए मैनपुरी ताराकाशी शिल्प, महोबा गौरा पत्थर शिल्प, संबल सिंह शिल्प, इसको जीआई टैग दिया गया। हालांकि सात और प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया गया था इसी जुलाई महीने में, मतलब जून के लास्ट में कह सकते हैं। तो वो मैंने जुलाई की करंट अफेयर में, जुलाई का जो मंथली करंट अफेयर का पार्ट वन आया है ना, जो आपने नहीं देखा है अभी तक, जाकर के उसे देख लेना, उसमें मैंने पहला क्वेश्चन यही बताया था कि सात नए प्रोडक्ट को दिया गया। उत्तर प्रदेश के अभी तक इस साल तक 18 प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल चुका है इसी साल, ठीक है। और वैसे टोटल तो बावन प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल चुका है इसके। विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस ये 17 मई को मनाया गया। साउथ एशियन फिल्म फेस्टिवल में अभी हाल ही में गौरी नाम की डॉक्यूमेंट्री ने बेस्ट लॉन्ग डॉक्यूमेंट्री अवार्ड जीता है।
गोवा में होने वाले सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में इस बार गतका मार्शल आर्ट को शामिल किया गया। Very very most important question, ये लिख के ले लो, पूछा ही जाएगा। गोवा में आयोजित किया गया सैंतालीसवां राष्ट्रीय खेल, ये तो आप ध्यान ही रखेंगे। छत्तीसवां गुजरात में हुआ था। डॉक्टर मनोज कुमार द्वारा के आ, कुमार द्वारा लिखी गई पुस्तक supreme court on commercial arbitration, इसका विमोचन किया गया। भारत और बांग्लादेश ने 50 स्टार्टअप एक्सचेंज प्रोग्राम शुरू किए। और इसमें क्या होगा कि स्टार्टअप्स के जो हैं, जो प्रतिनिधि हैं, वो एक दूसरे देश में जाकर के सीखेंगे। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने संचार साथी पोर्टल लॉन्च किया है। मॉर्गन स्टैनली के अनुसार 2023-24 में भारत वैश्विक घरेलू उत्पाद की वृद्धि में 16% का योगदान रखता है। लुओविडिक ओडोर, इसने अभी हाल ही में स्लोवाकिया के केयर टेकर प्रधानमंत्री के रूप में अपना पद संभाला है। पेटीएम के नए मुख्य परिचालन अधिकारी यानी चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर बन गए हैं भावेश गुप्ता। इसके अलावा कर्नाटक के मुख्यमंत्री बन गए सिद्धरमैया। 18 मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया जाता है, इंटरनेशनल म्यूजियम डे। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड, इसके नए अध्यक्ष ए के जैन बन गए हैं। और नाइट फ्रैंक इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार वार्षिक आवास मूल्य वृद्धि के मामले में मुंबई है छठे स्थान पर। भारतीय सेना की गजराज कोर ने अभी हाल ही में जल राहत अभ्यास किया असम में, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा अभी कानून मंत्रालय के केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू जी ने इस्तीफा दे दिया है और अब दूसरे नए कानून मंत्री बन गए हैं। कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ नए कानून मंत्री का पदभार किसे मिला। पीएम मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय एक्सपो का उद्घाटन नई दिल्ली में किया। जोमैटो ने अभी हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक के साथ मिलकर जोमैटो यूपीआई लॉन्च किया है। न्यूयॉर्क पुलिस विभाग के सर्वोच्च रैंकिंग वाली दक्षिण एशियाई महिला बन गई हैं प्रतिमा भुल्लर माल्डोनाडो। और टाटा सन्स के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन को अभी हाल ही में फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है। ये थे रिवीजन के क्वेश्चंस और आज की ये वीडियो रही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था भारत का सबसे प्राचीनतम नृत्य कौन सा है, तो भरतनाट्यम है। पुरुष और महिला क्रिकेटरों का वेतन समान करने वाला पहला क्रिकेट बोर्ड कौन सा है? न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड है, ठीक है। दूसरा बीसीसीआई है। आज आपको क्या बताना है? आज देखिए आपको बताना है नेल्सन मंडेला को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था, ये भी बताइएगा। साथ ही साथ ये भी बता दीजिएगा नेल्सन मंडेला को नोबेल प्राइज कब मिला था। इनको नोबेल पीस प्राइज मिल चुका है ना, तो कब मिला था Nobel peace prize. Test match में सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड किस भारतीय गेंदबाज के नाम है, ये भी आप बता दीजिएगा। इनके कमेंट बॉक्स में आप आंसर कीजिए और क्विज और इसकी पीडीएफ जो है mjt ऐप पर डाउनलोड कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर से मैं आपको बताना चाहूंगा इस ऑफर का जरूर फायदा उठाइए। आज लास्ट दिन है, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।